नमस्कार, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। मैं एस्ट्रोलॉजर माधव शर्मा Khushjivan राशिफल के यूट्यूब चैनल की तरफ से आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। सिंह राशि के जनवरी दो हज़ार तेईस के राशिफल को लेकर मैं आपके सामने प्रस्तुत हूं। इस राशिफल में हम बात करने वाले हैं आपके धन संबंधी बातों को लेकर, आपकी हेल्थ को लेकर। अगर हम बात कर रहे हैं चतुर्थ भाव यानी आपकी पारिवारिक स्थिति, पंचम भाव संतान, विद्या, बुद्धि से लेकर साथ के साथ आपके सप्तम भाव यानी आपके बिजनेस को लेकर, जीवन साथी को लेकर, नवम भाव आपके भाग्य को लेकर, दशम आपके कार्यक्षेत्र और लाभ भाव, साथ के साथ द्वादश भाव यानी हानि से रिलेटेड भावों को लेकर भी। उससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे Khushjivan राशिफल के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी एप्लीकेशन डाउनलोड करें और देखते रहें डेली पंचांग, डेली राशिफल, मंथली राशिफल, ईयरली राशिफल, ईष्ट भगवान संबंधित सभी जानकारियाँ। आइए राशिफल की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे राशि स्वामी को लेकर। सिंह राशि, राशि स्वामी बनते हैं सूर्य भगवान यानी सूर्यदेव। सूर्यदेव का राशि परिवर्तन बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि कहीं ना कहीं अगर राशि स्वामी जिस भाव से गोचर कर रहे हैं वहां से रिलेटेड फल आपको मिलने के चांसेस रहते हैं। साथ के साथ उस भाव से संबंधित कारक के के अंदर भी कहीं ना कहीं फल की प्राप्ति हो सकती है। सूर्य की बात करें, पंचम भाव में गोचर कर रहे हैं। चंद्र लग्न से पंचम से पंचम के अंदर सूर्य का गोचर बहुत शुभ नहीं माना जाता, लेकिन अगर हम बात करें यहाँ पर पंचम भाव में यहाँ पर अपनी मित्र की राशि में है यानी देवगुरु बृहस्पति की धनु की राशि में है, साथ के साथ बुध अपने मित्र के साथ में है, धन भाव के स्वामी के साथ में है, तो बहुत शुभ रहने वाला है यहाँ पर, क्योंकि चंद्र लग्न के स्वामी और धन भाव के स्वामी, साथ के साथ बुध देव यहाँ पर लाभ भाव के स्वामी भी हैं, तो धन और लाभ दोनों के स्वामी के साथ राशि स्वामी बैठे हुए हैं, तो धन का लाभ होने की संभावना है। साथ के साथ पंचम भाव के अंदर यह जो है गोचर बन रहा है, यह युति बन रही है, तो पंचम भाव संतान से संबंधित होता है, बुद्धि से संबंधित होता है, विद्या से संबंधित होता है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर संतान प्राप्ति के संकेत भी दिखाई दे रहे हैं, संतान से लाभ भी मिलने के संकेत दिखाई दे रहे हैं। साथ के साथ आप अपनी बुद्धि के बल पर यहाँ पर अपने जितने भी कार्य आपके इससे पहले बन नहीं पाए थे उसको बनाने की पूरी कोशिश करेंगे और प्रयास आपका सफल भी होने वाला है। बात करें धन के स्वामी भी यहाँ पर बुद्धदेव हैं, तो धन का लाभ भी यहाँ पर आपको देखने को अवश्य मिलने वाला है। सूर्यदेव अपना राशि परिवर्तन करके आपके फिफ्थ हाउस से सिक्स हाउस के अंदर गोचर करना शुरू करेंगे, यानी धनु राशि से निकलकर मकर राशि में जाएंगे। मध्य माह के अंदर चंद्र लग्न से सिक्स हाउस में सूर्य का गोचर शुभ माना गया है। छठे भाव में सूर्यदेव वैसे भी शुभ फल प्रदान करते हैं, तो यहाँ पर राशि स्वामी का छठे भाव से संबंधित आपके शत्रुओं पर आपकी विजय, किसी भी कॉम्पिटिशन की अगर हम बात कर रहे हैं तो वहां पर सक्सेस सिंह राशि वालों को यहाँ पर हो सकती है।
आइए बात करते हैं आपके कार्यक्षेत्र को लेकर यानी दशम भाव को लेकर। शुक्र बनते हैं दशम भाव के स्वामी, छठे भाव में गोचर कर रहे हैं, अपने से नवम भाव के अंदर गोचर कर रहे हैं, शुभ संकेत है कार्यक्षेत्र को लेकर। मंगल यहाँ पर दशम भाव के अंदर विराजित है। मंगल इस कुंडली के चंद्र लग्न वालों यानी सिंह राशि वालों के लिए यहाँ पर जो है बहुत इंपॉर्टेंट और कारक ग्रह माने गए हैं, क्योंकि यहाँ पर चतुर्थ और नवम केंद्र और त्रिकोण दोनों भाव के स्वामी हैं। मंगलदेव यहाँ पर बैठकर दशम भाव के अंदर बैठे हुए हैं। नवमेश का दशम भाव से कनेक्शन, दशमेश का नवम भाव से कनेक्शन एक राजयोग का निर्माण करता है। तो मंगलदेव यहाँ बैठकर आपको आपके भाग्य में वृद्धि करने वाले हैं, आपके कार्यक्षेत्र में वृद्धि करने वाले हैं। मंगलदेव यहाँ पर बैठकर चतुर्थ भाव से अपने भाव को भी स्ट्रांग बना रहे हैं, यानी पारिवारिक स्थिति भी मंगल के कारण यहाँ पर आपको अच्छी देखने को मिलेगी। अष्टम दृष्टि से मंगलदेव यहाँ पर आपके पंचम भाव को देख रहे हैं, तो नवमेश का पंचम से संबंध भी बन रहा है, तो कहीं ना कहीं अपने से बड़ों का सपोर्ट भी आपको यहाँ पर देखने को अवश्य मिलने वाला है। शुक्रदेव का गोचर यहाँ पर छठे भाव से निकलकर सप्तम भाव के अंदर होगा, तो यहाँ पर मकर से निकलकर कुंभ राशि के अंदर यहाँ पर शुक्रदेव प्रस्थान करने वाले हैं। तो यहाँ पर अपने से दशम के अंदर यहाँ पर शुक्र का गोचर बहुत शुभ, यानी कार्यक्षेत्र के लिहाज से अगर हम ओवरऑल बात करें तो बहुत शुभ संकेत है। लाभ के स्वामी बुधदेव बनते हैं जो कि पंचम भाव के अंदर गोचर कर रहे हैं, शुभ संकेत है। पंचम पंचम भाव के अंदर बैठकर लाभ भाव को देख रहे हैं तो अपने भाव में वृद्धि करने वाले हैं। जो भी कार्यक्षेत्र, जो भी कार्य आप इस माह के अंदर शुरुआत करने वाले हैं उसमें आपको यहाँ पर शुभ फल प्राप्त होने के संकेत भी दिखाई दे रहे हैं। शनि की तीसरी दृष्टि अष्टम भाव के ऊपर पड़ रही है, अष्टम भाव के स्वामी के ऊपर पड़ रही है। यहाँ पर अगर हम बात करें अष्टम भाव के स्वामी अष्टम में ही बैठकर धन भाव पर दृष्टि डाल रहे हैं, द्वितीय भाव के कारक माने गए हैं, धन की वृद्धि होगी, धन आपको यहाँ पर मिलने के संकेत भी बहुत अच्छे से दिखाई दे रहे हैं। अष्टमेश का अष्टम भाव में जो भी जब तक यहाँ पर हायर एजुकेशन में जा रहे हैं, जो भी जब तक रिसर्च के अंदर जा रहे हैं, उनके लिए भी यह गोचर शुभ फलदायी है। अष्टम के गुरु की अगर हम बात करें यहाँ पर तो पंचम दृष्टि जो है आपके द्वादश भाव के ऊपर पड़ रही है, साथ के साथ सप्तम दृष्टि आपके धन भाव और नवम दृष्टि आपके चतुर्थ भाव के ऊपर पड़ रही है। यहाँ पर मैं बात मैं बात करूँ फोर्थ हाउस बहुत अच्छे तरीके से एक्टिवेट हो रहा है, क्योंकि गुरु की दृष्टि भी है, मंगल की दृष्टि भी है और मंगल यहाँ पर स्वामी माने गए हैं। तो यहाँ पर आपके पारिवारिक संबंधों के अंदर बहुत अच्छा रहने वाला है, पारिवारिक लाभ भी मिलने वाला है, मकान से रिलेटेड भी आपको शुभ फल प्राप्त होंगे, क्योंकि मंगल देव इस पूरे माह के अंदर चतुर्थ भाव पर दृष्टि बनाए हुए हैं। बात करते हैं यहाँ पर राहु और केतु की। केतु जो है तीसरे हाउस के अंदर गोचर कर रहे हैं, राहु नाइन्थ हाउस के अंदर गोचर कर रहे हैं। यहाँ पर अपने से बड़ों के सपोर्ट की बात करें तो राहु के कारण थोड़े से मन मुटाव हो सकते हैं। केतु यहाँ तीसरे भाव में बैठकर शुभ फल प्रदान करने वाले हैं। कहीं ना कहीं आ, मैं बात करूँ यहाँ पर विदेश यात्रा के संकेत भी सिंह राशि वालों को दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि तीसरे भाव के अंदर केतु है, देवगुरु बृहस्पति अष्टम में बैठकर द्वादश भाव को एक्टिवेट कर रहे हैं। तो ये बहुत अच्छा संकेत भी आपके फॉरेन ट्रेवल को लेकर दिखाई देता है। ओवरऑल अगर हम बात करें, हेल्थ अच्छी रहने वाली है। सूर्यदेव पंचम और छठे भाव में गोचर करेंगे, कोई जो है बड़ी समस्या यहाँ पर दिखाई नहीं देती। सिक्स हाउस की बात करें तो सिक्स हाउस में शनि पहले से विराजित हैं। चंद्र लग्न से सिक्स हाउस में शनि का गोचर शुभ फलदायी है। शनि माह के अंत में अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर छठे भाव से निकलकर सप्तम भाव के अंदर गोचर करना शुरू करेंगे। मकर से निकलकर कुंभ राशि के अंदर प्रस्थान करेंगे। शनि की सप्तम के अंदर दृष्टि के अंदर जो है गोचर जो है, क्योंकि सप्तम भाव में बैठकर नवम भाव पर दृष्टि डाल रहे हैं, तो सप्तम भाव में अपनी ही राशि में गोचर यहाँ पर शुभ फलदायी है। एक पंच महापुरुष योग का निर्माण भी यहाँ पर हो रहा है। चतुर्थ भाव पर शनि की दृष्टि आने वाली है, तो कहीं ना कहीं गोचर जो है फोर्थ हाउस फिर से एक्टिवेट हो रहा है शनि के कारण भी। तो माह के अंत में आपको यहाँ मकान से, जमीन से, जायदाद से फायदा होने के संकेत दिखाई दे रहे हैं। धन्यवाद।